दोस्तों, एक Companies Act 2013 है, इसमें कई लोगों को कंफ्यूजन होता है। जब भी मैं कई बार Companies Act 1956 की भी बात करता हूं, कई लोग सोचते हैं कि यहां पर 56 तो चला गया है। जी नहीं, ऐसा नहीं है, ध्यान रखिएगा Companies Act 1956 में अभी भी 10% कुछ चीज़ें ऐसी बची हैं, उसमें से 90% चीज़ें हटा दी गई हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से जो 1956 का Companies Act है वो चला गया है। ऑल्दो यहाँ पर सरकार ने एक नया एक्ट लेकर आई थी जो कि है आपका Companies Act 2013, तो ये भी है आपका और ये भी रहेगा, ध्यान रखना है आपको। अब देखिए यहां पर आपने रिसेंटली न्यूज सुना होगा कि लोकसभा के द्वारा जो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट है उसको यहां पर पास कराया गया है। अब यहां पर कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट क्या होगा, 2013 का जो एक्ट है उसके अंदर कुछ चेंजेस करना है तो यहां पर अमेंडमेंट एक्ट लाना पड़ता है। तो यहां पर आप देख सकते हो बेसिकली कि सरकार का मेन उद्देश्य जो ये अमेंडमेंट है Companies Act के अंदर करने का, वो ये है कि कई सारे ऐसे प्रोविजंस थे Companies Act के अंदर जो कि क्रिमिनल नेचर के थे, मतलब कि कुछ उसकी जरूरत नहीं थी, मतलब कि यहां पर अगर किसी से कोई मिस्टेक हो गया, कोई डिले हो गया फाइनेंशियल स्टेटमेंट भरने में, तो उसके लिए यहां पर जेल की सजा हो सकती थी। इसके लिए यहां पर होता क्या था कि जो ईज ऑफ डूइंग business है, जो पूरा प्रोसेस यहां पर माहौल चल रहा है उसकी बात कही जा रही है, तो इसमें एक बहुत ज्यादा दिक्कत आती थी। तो फाइनली सरकार ने निर्णय लिया है कि यहां पर बहुत सारे ऐसे प्रोविजंस हैं उसको Decriminalised किया जाएगा, मतलब कि या तो उसको पूरी तरह से हटा दिया जाएगा उस सजा को, या फिर उसको यहां पर पेनल्टी के रूप में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। पहले अगर उसमें सजा होती थी 3 साल की, तो अब सरकार कह रही है कि चलो आप 50 लाख रुपए पेनल्टी दे देना, 10 लाख दे देना, इस तरह की चीजें करने की कोशिश की जा रही है। तो इसके बारे में डिटेल से जानेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो Companies Amendment Bill 2020, और यहां पर इसको पास कराया जा चुका है 19 सितंबर 2020 को लोकसभा से। लेकिन ध्यान रखना है यहां पर ये मैंने पीआरएस के वेबसाइट से लिया था, तो देखिए यहां पर भी लिखा हुआ है मिनिस्ट्री कौन सी है इसकी, क्या फाइनेंस होगी? जी नहीं, ध्यान रखिएगा इसमें मिस्टेक नहीं करना है आपको। ये आती है आपकी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंदर। 2004 के पहले क्या था कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर ही ये एक तरह का डिपार्टमेंट हुआ करता था, लेकिन 2004 के बाद एक अलग से मिनिस्ट्री बना दी गई regarding ministry of corporate affairs. ठीक है, तो इसको आपको ध्यान रखना है कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का बिल है ये, फाइनेंस मिनिस्ट्री का बिल नहीं है। तो ये लोकसभा से तो पास हो ही गया है और जल्दी राज्यसभा से भी हो जाएगा, आपको तो पता ही है आजकल वॉइस वोट से काफी जल्दी हो जाता है। तो यहां पर अब हम आते हैं कि ये जो अमेंडमेंट है ये किस चीज के बारे में है। तो देखिए यहां पर सरकार ये कह रही है कि इस बिल के थ्रू करीब 48 सेक्शंस ऐसे हैं जिसको रिमूव किया जाएगा, या तो या तो उसका जो पीनल प्रोविजन है उसको कम कर दिया जाएगा, और इसके अलावा जो इम्प्रिजनमेंट का आपका प्रोविजन था इस पर्टिकुलर आपके एक्ट के अंदर, उसको यहाँ पर ओमिट करने की बात कही जा रही है। मतलब बहुत सारे ऐसी चीजें थी जिसमें लोगों को जेल जाना पड़ता था, उसको पूरी तरह से यहाँ पर हटा दिया जाएगा और इसकी वजह से जो ईज ऑफ डूइंग business है उसमें, उसमें जो है काम करने में काफ़ी आसानी होगी। अब देखिए यहाँ पर क्या है ना कि अब आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है कि क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस हैं मैं आपको बता देता हूं ताकि ओवरऑल जो आपको बिल का मकसद है वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ सकें। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ आप देख सकते हो यहाँ पर क्या चेंज किया गया है। बेसिकली क्या होता था, आपने सुना होगा एनसीएलटी के बारे में, that is national company law tribunal. ठीक है, तो इनके द्वारा जो भी ऑर्डर्स दिए जाते थे उसका अगर पालन नहीं किया जाता था तो उसमें इंप्रिजनमेंट का यहां पर प्रोविजन था। तो करीब नाइन ऐसे ऑफेंसेस हैं, नौ ऐसे ऑफेंसेस हैं जिसको यहां पर इंप्रिजनमेंट का प्रोविजन था, उसको इस बिल के माध्यम से हटाया जा रहा है ताकि इंप्रिजनमेंट जो जेल होती थी वो यहां पर ना हो सके। अब ये कौन-कौन से मुद्दे आप नीचे देख सकते हो, जैसे कि वाइंडिंग अप ऑफ कंपनीज हो गया, मतलब कि कंपनी खत्म हो गई है उसको यहां पर आपका डिसोल्यूशन वगैरह करना है, उस समय कोई दिक्कत आ गई, एनसीएलटी की बात को नहीं सुना गया। इसके अलावा कई सारी चीजें हैं, इतना डिटेल नहीं जाना है आपको, बस इतना याद रखना कि उसको इंप्रिजनमेंट का प्रोविजन हटा दिया गया है। अब इसके अलावा भी क्या होता था कि बहुत सारे जो मुद्दे हैं Companies Act के अंदर वो आपके डायरेक्टली चले जाते थे नेशनल company law ट्रिब्यूनल के अंदर, मतलब यहां पर लीगल बेसिस पर उसको फाइट करना होता था। अब आपको तो पता ही हमारे देश में लीगल बेसिस पर अगर आपको फाइट करना है कोई चीज तो उसमें समय बहुत जाता है, पैसा बहुत जाता है। इसको देखकर यहां पर इस बिल के माध्यम से बेसिकली सरकार ये कर रही है कि उसके बहुत सारे जो मुद्दे हैं उसको ट्रांसफर किया जा रहा है रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास। रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज क्या है, यहां पर जो भी कंपनी से रिलेटेड चीजें होती हैं उसको ये देखती है रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज। ठीक है, ये किसके अंडर आता है, ये आता है आपका मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंडर। तो यहां पर जो भी प्रॉब्लम है अब एनसीएलटी के जाने के बजाय कई सारी चीजों को ट्रांसफर कर दिया गया है रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज, मतलब अब ये देखेगी ताकि चीजें जल्दी से हो सके और इतना ज्यादा लीगल बैटल ना लड़ना पड़े कंपनियों को। इसके अलावा I am sure कि आपने सीएसआर के बारे में भी सुना होगा, that is corporate social responsibility. तो सीएसआर बेसिकली क्या होता है, जो भी कंपनीज हैं उनका पिछले तीन साल का जो एवरेज प्रॉफिट होता है, पिछले तीन साल का एवरेज प्रॉफिट, उसका टू परसेंट यहां पर सीएसआर पर खर्च करना होता है। अब टू परसेंट मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि जो हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, सामाजिक जो कार्य होते हैं जो कि लिस्टेड हैं आपके, उसके अंदर खर्च करना होता है। लेकिन कई बार कंपनियां खर्च नहीं कर पाती, कंपनियों का कई बार कहना होता है कि हमारे पास संसाधन नहीं है, कई बार कंपनियों का कहना होता है कि हम करना चाहते थे लेकिन चीजें नहीं हो पाई। इसको देखते हुए पहले सरकार ने क्या किया था, उसको क्रिमिनल एक्ट बना दिया था। सरकार ने बेसिकली कहा कि अगर आप खर्च नहीं करते हो तो एक काम करो, आप एक पर्टिकुलर फंड के अंदर उस अमाउंट को ट्रांसफर कर दो, ठीक है। और कई कई बार कंपनियां नहीं कर पाती थी, इसको देखते हुए उसको क्रिमिनल प्रोविजन बना दिया गया था। अब सरकार ये क्रिमिनल हटाकर बेसिकली एक पेनल्टी लगाने की कोशिश कर रही है। सरकार का यह कहना है कि अगर आप फंड ट्रांसफर नहीं करोगे, जो आपने खर्च नहीं किया, जो करना चाहिए था, उसका डबल अमाउंट आपको यहां पर पेमेंट करनी होगी, या फिर आपको एक करोड़ रुपए जमा करने होंगे, जो भी कम है। मतलब कि आप कह सकते हो मैक्सिमम जो पेनल्टी है वो सरकार ने एक करोड़ यहां पर लगा दी है। और इसमें यह भी था कि जो ऑफिसर हैं आपके कंपनी के, उनको भी यहाँ पर जेल जाना पड़ता था, तो वो सारी चीज़ें हटा दी गई हैं। अब यहाँ पर सिर्फ वन टेंथ जो पेनल्टी है वो उनको यहाँ पर देना पड़ेगा। तो एक तरह से आप कह सकते हो सीएसआर के अंदर भी जो डिक्रिमिनलाइजेशन है वो यहाँ पर किया हुआ है। इसके अलावा भी आप देखेंगे तो कई सारे प्रोविजंस हैं, जैसे कि आपका जो कंपनीज हैं वो बाई बैक करती हैं शेयर्स। आपको पता है ना कि जैसे रिलायंस है तो रिलायंस कंपनी आप कई सारे शेयर्स इशू की हुई हैं, तो आपने भी शेयर खरीदा है, कई लोगों ने खरीदा है, तो कई बार वो जो शेयर्स होता है वो कंपनी क्या करती है, बाई बैक कर लेती है, अपने पास ही खरीद लेती हैं। तो उन सब में भी कई बार प्रोसीजरल प्रॉब्लम हो जाती थी, नॉन कंप्लायंस होता था, उसके ऊपर भी जेल की सजा थी, तो उसको भी हटाया गया है। यहाँ पर फाइनेंशियल स्टेटमेंट अगर आप रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास जमा नहीं करते हो उसके ऊपर भी यहाँ पर आपका इंप्रिजनमेंट की सजा थी। तो वो सारी चीज़ों को यहाँ पर खत्म करने की एक तरह से कोशिश की जा रही है। इसके अलावा भी चाहो तो आप यहाँ पर देख सकते हो decriminalise sections where the complainant can enter into a compromise, मतलब कि यहाँ पर कंपनी के ऊपर कोई आरोप लगाया है किसी कंप्लेनेंट ने, यहाँ पर पहले क्या होता था कि अगर उसको सिद्ध हो गया तो यहाँ पर कंपनी के जो पर्टिकुलर पर्सन है उनको यहाँ पर जेल जाना पड़ता था, लेकिन अब यहाँ पर इस बिल के थ्रू क्या किया गया है कि दोनों लोग अगर कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं चीजों को तो यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज कर लेना चाहिए रादर देन इतना बड़ा लीगल बैटल लड़ने के लिए, ठीक है। इस तरह की चीजें हैं, यहाँ पर पेनल्टी वगैरह को कम किया गया है, आधा किया गया है। तो ओवरऑल देखिए यहाँ पर कहने का मतलब क्या है, आप देख सकते हो ये पर्टिकुलर चार्ट है 2018 के पहले क्या सिचुएशन थी, आप देखिए बहुत सारे आपको यहाँ पर जो आपके क्रिमिनल एक्ट है वो होते थे, लेकिन अब जो पोस्ट अमेंडमेंट है वो काफी कम हो जाएगा। कहने का मतलब आप देखिए कंपाउंडेबल ऑफेंसेस 81 हुआ करते थे, नॉन कंपाउंडेबल 35। अब देखिए इस बार क्या हो जाएगा, कंपाउंडेबल 81 से डायरेक्टली घटकर 31 हो जाएगा, ठीक है। सो पीनल प्रोविजंस वगैरह में डाला जा रहा है, जो इंटरनल एडजुडिकेशन होता है, इंटरनली चीजों को सॉल्व किया जाए, उसमें यहां पर वृद्धि की जा रही है। आप देखिए पहले 18 ही था ये, अब इसको बढ़ाकर 58 कर दिया गया, मतलब रजिस्ट्रार ऑफ जनरल वगैरह ये सारे लोग अपने आपस में ही मिलकर चीजों को सुलझा लें रादर देन यहां पर जो लीगल प्रोसेस है उससे गुजरना पड़े। यही मेन मकसद है बिल का, इसको कम करने के लिए। अब इसका बेनिफिट क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है, मैंने आपको बताया ईज ऑफ डूइंग business हो गया। इसके अलावा आप देखिए कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के बीच में यहां पर बहुत ज्यादा कंपनीज क्या है स्ट्रेस से गुजर रही हैं, बहुत सारा प्रॉब्लम्स की वजह से गुजर रही हैं, तो हो सकता है कि यहां पर वो अपनी चीजों को फुलफिल नहीं कर पाते, तो यहां पर इंप्रिजनमेंट ना देखना पड़े, इसके लिए यहां पर उनको मदद मिलेगी। इसके अलावा जो स्मॉल फर्म्स हैं, छोटे फर्म्स हैं, उनको बहुत सारे लिटिगेशन बर्डन फेस करने पड़ते थे, अब उसकी वजह से नहीं करना पड़ेगा। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं यहाँ पर जो सरकार, जो जो भारत की रैंकिंग है ईज ऑफ डूइंग business में, आपको पता है 2019 में जो आया था वो 63 रैंक था, और अभी तो आपको पता ही होगा कि एक बार के लिए इसको रोक दिया गया है। लेट्स सी कि इसमें आगे क्या होता है, बट आई होप कि ओवरऑल जो ये पूरा वीडियो था रिगार्डिंग गवर्नमेंट जो है Decriminalised की है Companies Act को, इसका मतलब आप आपको यहाँ पर पता चल गया होगा। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहाँ पर मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.